हेलो फ्रेंट्स, इस वीडियो के अंदर हम इस image को horror image में convert करेंगे जैसे कि अभी आपने image को देखा था, उस तरीके से बनाएंगे उसके लिए आपने इसके body के part और hair के part को अलग-लग slate करना है तो उसके लिए हम pen tool का use करेंगे और उसके बाद आपने यहाँ से path option के उपर click करना है और इसके body के part को यहाँ से हम इसके body के part को इस तरीके से hair और body का part आपने अलग-अलग थोड़ा sharply आप select कीजिएगा मैं थोड़ा speed पे select कर रहा हूँ तो selection करते हुए थोड़ी सी कमी रह सकती है लेकिन आपकी कमी नहीं रहनी चाहिए आप थोड़ा better select कीजिएगा तो आप इसके लिए lesser tool का भी use कर सकते हैं अगर आपने lesser tool का use करना है तो आप lesser tool use कर सकते हैं लेकिन आपने इस body के part को यह जो इसकी body का part है इसको आपने sharply select करना है तो हमने यह body का part select किया और उसके बाद make selection के अंदर जाएंगे ओके करेंगे तो यह हमारा selection हो चुका है फिर आपने layer में जाना है new layer में layer via copy shortcut की control J तो आप देख सकते हो इसकी हमारे पास यह layer अलग से face की layer create हो गई है ऐसे ही आपने pen tool के द्वारा फिर path की selection करनी है इसके hair को अब हमने इसके hair को यहाँ से selection कर लेते हैं hair की कुछ इस तरीके से यहाँ से आपने सिरफ hair की selection करनी है यह भी आपने बड़े sharply तरीके से इसके hairs को ऐसे select कर लेना है पहले हम इस तरब के hair को select कर लेते हैं तो आपने दोनों तरब के hairs को select करना है तो जहां से start किया था वहां आपने छोड़ दिया और यहां से भी आपने select करना है सिरफ hair को select करना है यासे आप hair को select करते जाएए यासे जहां आप देख रहे हो आपने sharply तरिक्चे से थोड़ा select करना है, मैं थोड़ा जल्दी select कर रहा हूँ, time को save करने के लिए, तो आप थोड़ा sharply तरिक्चे से इन hairs को select कीए ज़का, इस तरिक्चे से selection कीजिए, और आपने right click करना है, make selection में जाना है, okay करना है, तो आप देखोगे इसके hair, दोनों part जो हम आपने pen tool से select किये, वो select हो गए, layer में new layer में shortcut की use कर सकते हैं, copy create करने के लिए layer wire copy आपने control J के जरिए, इसकी create कर लेनी है, लेकिन आपने थोड़ा ध्यान रखना है, यह आपने background के उपर click करके, एक बार फिर से थोड़ा back करेंगे, इसका step, तो आपने background के उपर click करना है, उ और उसके बाद अब हम इसके face को select करेंगे, आपने layer के अंदर जाना है, और हमारे पास ये new fill layer के अंदर pattern की option होती है, हम इसके face के अंदर pattern बढ़ेंगे, यहाँ पे लिख सकते हो, आप layer का नाम face pattern, तो जो भी आप layer का नाम रिखना चाहें, यहाँ पे लिख सकते हो, तो यह pattern हमारा आ गया, यहाँ पे आपने pattern जो भी इसके अंदर भरना है, वो select करना है, तो यह select कर लिया, यहाँ से थोड़े scale की आपने adjustment कर देनी है, और आपने ok करना है, और if आप देख सकते हो, यह face layer का जो pattern आ गया है, इसको आपने अगर layer 1 के साथ group करना है, तो यह face को select करेंग group with previous shortcut की, control G का use करेंगे, तो यह हमारा pattern इस face के अदर भरा गया, यहाँ से हम इसका pattern mode यहाँ से change करेंगे, overlay आप use कर सकते हो, या फिर आप यहाँ से color loge का use, यह थोड़ा जादा हो गया, यहाँ से hard color, इस तरीके से आपने hard या waved light, ऐसे आपने इसका color देना है, यहाँ से हम इसका color जो है overlay, यह थोड़ा ज्यादा better लग रहा है, लेकिन इसको भी और better बनाने के लिए हम, तो यहाँ पे हम इसको multi color, यह multi color दे देते हैं, ज्यादा better लगेगा, तो यह multi color हमने इसको दे दिया है, और उसके बाद, आपने इसको layer 1 के साथ, अगर combine करना है, तो layer 1 के साथ combine करने के लिए आपने यहाँ पर layer 1 के से यहाँ पर link create करना है, और उसके बाद आपने layer के अंदर जाकर merge link shortcut की control E की option यहाँ पर click करना है, तो यह दोनो layer merge हो जाएंगी, और उसके बाद हमने आगे बढ़ना है, इसके अंदर अगर हमने थोड़ा color और better इसके अंदर color भरना है तो उसके लिए आपने यहाँ से एक new layer create कर लेना है, तो हम यहाँ पर एक new layer shortcut की shift control N का use करेंगे, यहाँ पर आप लिख सकते हो face color की हमने face के अंदर थोड़ा color भरना है, और अब हम यहाँ पर जो face का color है वो भरने के लिए यहाँ पर brush tool का use करेंगे, और आपने यहाँ पर foreground color set कर लेना है, जो भी आपने face के अंदर color भरना है, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा यह orange type color, brown, sorry, brown type color यहाँ पर select करेंगे, और इसके बाद हमने इसकी आँखों के पास, यहाँ पर यह देखिए, यह जो हमने blank layer है ना, इसके द्वारा, blank layer के द्वारा, इसकी आँखों के पास, और यहाँ से आपने यह mode इसका overlay, यह आपने mode रख देना है overlay, आँखों के पास, और यहाँ पर आपने इसके face के पास, इस तरफ और इन नाग के पास, यह ऐसे इस color को feel कर देना है, इस image को और attractive बनाने के लिए, तो यह आप देख सकते हो, पहले हमने यह brown color लिया, फिर उसक आपने new layer insert की है blank, overlay का हमने mode का use किया, और ऐसे आपने इसको overlay के जरिए effective color के जरिए इसका horrible face color बना रहे हैं, तो ऐसे आपने यह horrible, horror का आपको ऐसे लगेगा, एक horror filler के अंदर जैसे एक image का किसी भी उसका चेहरा होता है, तो बिल्कुल वैसा चेहरा हमने इसका बना दिया है, तो आप देख सकते हो, और batteries को बनान के लिए, अब हम इसके अंदर, यहाँ से custom shape के अंदर जाएंगे, यहाँ से custom shape के अंदर, यह देखे यह पढ़ा है custom shape, और यहाँ से पहले आपने एक layer create करनी है, तो यह shape layer को हमने यहाँ से sled करना है, और यहाँ से हम आप देख सकते हो, यहां से मैंने सबसे पहले क्या किया? All पे खिलिक किया, ताकि मेरे पास यह सारे के सारे custom layer के जो shape है, वो सारे आ जाएं, और यहां से हम ये bird select करेंगे, और इसके face के उपर, यहां पर आपने ये bird create करना है, इस तरीके से ये bird create करना है, और उसके बाद आपने इस को यहाँ से ये आप देख सकते हो इसकी अलग से शेप आ गई है अलग से लेयर यहाँ से ओवरले का यूज़ करके या फिर और भी आप इसके अंदर कलर बर्न इस तरीके से ये कलर बर्न का यूज़ कीजिए मोड का तो ऐसे हम इसको यहाँ पे अडजस्ट करेंगे, यहाँ से अगर आप इसकी थोड़ी opacity कम करना चाहें, तांकि यह आपको थोड़ा light color दिखें, तो आप इस तरीके से इसका color light कर सकते हैं, तो मेरे ख्याल से clear है, कैसे हमने यह shape देनी है, custom shape के अंदर जाकर, और उसके बाद हम हमने इसके जो hair select किये थे, अब हमने यह layer 2 को select कर लिया, जिसके अंदर हमने इसके hair को layer via copy select किया था, और उसके बाद आपने filter के अंदर जाना है, और यहाँ पे हमारे पास यह option होती है, यहाँ पर sketch की, sketch के अंदर यह charcoal की option है, यहाँ पर हम इसके hair की setting करेंगे, तो आप option है, इसके अंदर, sketch की अंदर, यह देख लेते हैं, यह option better है, तो यहाँ से हम इसकी adjustment करेंगे, तो यहाँ से smoothness कितनी रखनी है, okay करेंगे, तो इसकी image, थोड़ा यह इतनी ज्यादा attractive नहीं लग रही, तो और एक दो option यूज़ कर लेते हैं, और attractive इसको बनाने के लिए, तो यह chalk and charcoal, चलिए friends, इस तरीके से करते हैं, कि इसको हम यह filter effect नहीं देते, आगे बढ़ते हैं, आगे हम इसको पहले image को, और attractive बनाने के लिए, इसको, हम यहाँ से पहले flattern image के जरीए, इस image को, आप देख सकते हो, हमने flattern image के जरीए, इसको, एक, combine करके, एक image के अंदर convert कर दि